रूस और यूक्रेन के बीच जंग जारी है। इस बीच रूस के एक एक राजनयिक ने बुधवार को दावा किया कि यूक्रेन के युद्ध छेड़ने से डोनबास और नोवोरोसिया क्षेत्र में कम से कम तेरह हजार नागरिकों सहित उन्नीस हजार से ज्यादा लोगों की मौत हुई है। रूसी विदेश मंत्रालय के अधिकारी रोडियन मिरोशनिक ने कहा कि यह संघर्ष तब तक समाप्त नहीं होगा जब तक यूक्रेन अन्य शक्तियों के हाथों की कठपुतली बनना बंद नहीं करता। रूस और यूक्रेन के बीच जंग जारी है। इस बीच रूस के एक एक राजनयिक ने बुधवार को दावा किया कि यूक्रेन के युद्ध छेड़ने से डोनबास और नोवोरोसिया क्षेत्र में कम से कम तेरह हजार नागरिकों सहित उन्नीस हजार से ज्यादा लोगों की मौत हुई है। रूसी विदेश मंत्रालय के अधिकारी रोडियन मिरोशनिक ने कहा कि यह संघर्ष तब तक समाप्त नहीं होगा जब तक यूक्रेन अन्य शक्तियों के हाथों की कठपुतली बनना बंद नहीं करता। मिरोशनिक ने परोक्ष रूप से पश्चिमी देशों की ओर इशारा करते हुए कहा, यूक्रेन गलत लोगों के साथ हाथ मिलाकर युद्ध लड़ रहा है।